bitcoin में 18,500 के प्राइस से हमें अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी, ऑलमोस्ट 20% के अराउंड की, जिसके बाद एक बार फिर से हमें bitcoin में गिरावट देखने को मिल रही है 22,500 के प्राइस से। लास्ट बुल रन में जो bitcoin का ऑल टाइम हाई रेंज थी 17 से 20 हज़ार की, वो bitcoin के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रही है और अब bitcoin का प्राइस उसी रेंज के अराउंड ही ट्रेड कर रहा है। अब क्या bitcoin का प्राइस पहले 15,000 को टच करेगा या फिर 30,000 को, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे और लास्ट में बात करेंगे crypto से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज़ की। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले एनालाइज करते हैं bitcoin के चार्ट को। अभी bitcoin का प्राइस 20,500 के पास ट्रेड कर रहा है और 18,500 के प्राइस से हमें bitcoin में 20% की रिकवरी देखने को मिली थी। bitcoin के चार्ट पर आप देख सकते हैं 17,500 के प्राइस को टच करने के बाद से bitcoin ने फिर से उस प्राइस को टच नहीं किया है, बट एक तेज गिरावट आने के बाद इसका प्राइस अब साइडवेज और एक ट्रेडिंग रेंज में ही घूमता हुआ दिख रहा है, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एक अच्छी रिकवरी के बाद से bitcoin में हमें फिर से गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके पीछे का रीज़न है bitcoin के प्राइस का रेजिस्टेंस लेवल के पास होना। 22 से 23 हज़ार की जो ट्रेडिंग रेंज है दोस्तों, वो bitcoin के लिए रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है। पहले भी तीन बार bitcoin इसी ट्रेडिंग रेंज के पास से नीचे आया है। इस बार भी bitcoin फेल रहा है तेईस हज़ार के रेजिस्टेंस को ब्रेक करने में और हम 10% की गिरावट bitcoin के प्राइस में देख सकते हैं। अब बात करते हैं bitcoin का प्राइस पहले 15,000 को टच करेगा या फिर 30,000 को। bitcoin के चार्ट को देखोगे तो अभी bitcoin 18 से 23,000 की प्राइस रेंज में ट्रेड कर रहा है। जब भी किसी स्टॉक या crypto का प्राइस तेज़ी से नीचे गिरता है, उसके बाद वो एसेट एक ही प्राइस और ट्रेडिंग रेंज के अराउंड ट्रेड करती है और जब मार्केट इस ट्रेडिंग रेंज को ब्रेक करता है तभी मार्केट में हमें कुछ कंस्ट्रक्टिव मूव देखने को मिलेगा। और bitcoin तो अब इस ट्रेडिंग रेंज के मिडल में ही ट्रेड कर रहा है। हमें वेट करना पड़ेगा जब तक bitcoin अपनी इस, इस रेंज को ब्रेक नहीं करता है किसी एक साइड में। बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों अभी के लिए bitcoin का इस रेंज को होल्ड करके रखना। अगर bitcoin नेक्स्ट फोर फाइव मंथ तक इसी ट्रेडिंग रेंज के बीच में ट्रेड करता है तब भी हमें ओल्ड कॉइन में अच्छी रैली देखने को मिलेगी। आपका क्या कहना है दोस्तों, 15,000 और 30,000 btc पहले किसको टच करेगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब बात करते हैं दोस्तों crypto से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज़ की। फर्स्ट न्यूज़ है accumulating Cardano ahead of Vasil upgrade, Shark added 37 million, whales stop selling. दोस्तों एडा ब्लॉकचेन पर वेजिल अपग्रेड आने वाला है और इस वजह से शार्क ने 37 मिलियन एडा बाय किए हैं और वेल्स ने सेलिंग स्टॉप कर दी है। और ऑन चैन डाटा शो कर रहा है कि मीडियम साइज इन्वेस्टर्स ने 80 मिलियन एडा बाय किए हैं एक मंथ में जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है एडा इन्वेस्टर्स के लिए। और इसके बाद हमें एक अच्छा मूव भी एडा में देखने को मिल सकता है। सेकंड न्यूज़ है दोस्तों, five crypto currencies remove from Grayscale digital large cap fund. Grayscale ने पांच crypto करेंसी को रिमूव कर दिया है अपने डिजिटल लार्ज कैप फंड में से। ये पांच crypto है दोस्तों, bitcoin cash, Chainlink, Litecoin, Polkadot and Uniswap. Next and last news है, American have lost 185 million dollar to crypto romance scam in just 15 months. Initial report का कहना है कि 185 मिलियन डॉलर अमेरिकन ने लूज कर दिया है crypto रोमांस स्कैम में, वो भी 15 महीने में। और अगर एक एवरेज विक्टिम को काउंट करें तो दस हज़ार डॉलर सिंगल विक्टिम ने लूज कर दिया है इस crypto स्कैम में। इसके अलावा फेडरल ट्रेड कमीशन ने रिपोर्ट किया है कि 2021 के बाद से अब तक एक बिलियन के अराउंड अमेरिकन खो चुके हैं crypto स्कैम्स में। crypto स्कैम आजकल आम सी बात हो गई है और ये अमेरिका में ही नहीं इंडिया में भी चल रहे हैं, इसलिए अच्छे से रिसर्च करके ही मनी को इन्वेस्ट करें crypto में। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।